हेलो स्टूडेंट, आज मैं कक्षा दसवीं हिंदी की क्षितिज पाठ्य पुस्तक में पहला पद्य पाठ सूरदास के पद लेकर उपस्थित हुई हूँ। बच्चों, आज हम सब सूरदास के पहले दो पदों का अध्ययन करेंगे। पर सबसे पहले हम सूरदास जी का जीवन परिचय देख लेते हैं। सूरदास जी का जीवन परिचय, इनका जन्म सन 1478 में हुआ और इनकी मृत्यु पंद्रह में। इनका मूल नाम सूरदास था। इनका जन्म सन 1478 ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु पंद्रह ईस्वी में हुई थी। इनका जन्म स्थान रुनकता है और इनका कार्य क्षेत्र, इनका प्रोफेशन कवि था। ये प्रसिद्ध सुविख्यात कवि थे। इनकी रचनाएँ मुख्यतः तीन मानी जाती हैं, सूरसागर, सूरसारावली और साहित्य लहरी। इसके अतिरिक्त इन्होंने नल दमयंती, ब्याहलो इत्यादि रचनाएँ भी की हैं। इनके पिता का नाम रामदास सारस्वत था और उनके गुरु का नाम वल्लभाचार्य था। बच्चों, आपको बता दें कि ये अष्टछाप के कवियों में भी मुख्य स्थान रखते हैं। अब इनकी बात, पत्नी के नाम की बात की जाए तो ये आजीवन अविवाहित थे। इन्होंने आजीवन विवाह नहीं किया था। और उनकी भाषा, बच्चों याद रखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इनकी भाषा ब्रज भाषा थी। अब हम पहला पद देख लेते हैं। बच्चों, इसकी व्याख्या से पहले मैं आपको बता दूं कि श्री कृष्ण ब्रज में अपनी लीलाएं कर सभी को प्रेम प्रेमासक्ति का रसपान करा मथुरा जाकर राजकाज देखने लगे थे। अब ब्रज की भोली भाली गोपियां उन्हें याद करती थीं और श्री कृष्ण के आने की राह देख रही थीं, परंतु श्री कृष्ण स्वयं न आकर अपने एक मित्र उद्धव को ब्रज भेजते हैं गोपियों को योग का संदेश देने के लिए, और इसलिए गोपियां उद्धव पर व्यंग करती हुई कह रही हैं, उद्धव तुम हो अति बड़ भागी। हे उद्धव, तुम तो बहुत ही ज्यादा बड़े भाग्यवान हो, बड़ भागी यानी भाग्यशाली हो। अपरस रहत स्नेह तगाते नाहिन मन अनुरागी। तुम तो अपरस यानी नीरस रहते हो, स्नेह यानी प्रेम के तगा यानी बंधन से, तुम प्रेम के धागे से कहीं भी नहीं बंधे हो। नाहिन मन अनुरागी, तुम्हारा मन किसी में भी अनुरक्त नहीं है, अनुलिप्त नहीं है। अब वो एग्जाम्पल देती हैं किस प्रकार तुम प्रेम के सागर श्री कृष्ण के साथ रहकर भी प्रेम से अछूते हो। उसे एग्जाम्पल के माध्यम से वो डिफाइन कर रही हैं।
पुर इन पात रहत जल भीतर तारस देह न दागी, यानी जिस प्रकार पुर इन पात, पुर इन पात माने बच्चों होता है कमल के फूल के समान। जिस प्रकार कमल के फूल का जो पत्ता होता है वो जल भीतर, जल के भीतर रहता है, परंतु जल में रहते हुए भी वह जल से दूर रहता है, यानी तारस देह न दागी। उस पर बच्चों आपको बता दूं कि जो कमल का पत्ता होता है उसमें जल जल की बूंद ठहरती नहीं है, वो उससे अलग हो जाती है, उस पर जल की बूंद का एक भी दाग नहीं रहता। तो कह रही हैं कि तुम उसी कमल के पत्ते के समान हो जो प्रेम के साथ, जो जल में रहकर भी जल से अछूता रहता है, उसी प्रकार तुम श्री कृष्ण रूपी प्रेम के सागर के साथ रहकर भी प्रेम से अछूते हो। फिर एक और एग्जाम्पल दे रही हैं बच्चों, ज्यो जल माह तेल की गागरी बूंद न ताको लागी। जिस प्रकार जल माह जल में तेल की गागरी, तेल लगी गागरी यानी पॉट को डाल दिया जाए तो बूंद न ताको लागी, उस पर जल की एक भी बूंद नहीं लगती। ठीक उसी प्रकार तुम श्री कृष्ण रूपी प्रेम के सागर में रहकर भी प्रेम से अछूते हो। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, तुमने श्री कृष्ण के प्रेम रूपी नदी में अपने पैर नहीं डुबोए। और दृष्टि न रूप परागी, ना तुमने कभी श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य का, उनकी सुंदरता का रस पान किया है। सूरदास अबला हम भोरी। अब सूरदास जी कहते हैं कि, सूरदास जी कहते हैं कि यह तो हम ब्रज की भोली भाली अबला यानी निर्बल नारियां हैं। गुर चाटी जो पागी, जो श्री कृष्ण के प्रेम में ऐसे आसक्त हो गई हैं जैसे चींटियां गुड़ से चिपक जाती हैं। बच्चों आपने देखा होगा जैगरी गुड़ जब गिर जाता है तो उसमें चींटियां जो चिपक जाती हैं वो उससे अलग नहीं होती। तो यहाँ भी कंपैरिजन कर रही हैं बच्चों, जिस प्रकार जैगरी क्या है वो श्री कृष्ण है, प्रेम के सागर श्री कृष्ण हैं, और चींटियां क्या हैं, गोपियां हैं। जिस प्रकार गुड़ से जैगरी से चींटियां नहीं अलग होती, ठीक उसी प्रकार श्री कृष्ण रूपी प्रेम के सागर से गोपियां अपने को अलग नहीं करती, उसी में अनुरक्त रहती हैं। आइए बच्चों अब हम दूसरा पद देख लेते हैं। मन की मन ही मांझ रही, कहिए जाई कौन पे ऊधो नाही परत कही। अब गोपियां, कृष्ण के वियोग से पीड़ित गोपियां उद्धव को उपालंभ व्यंग देती हुई कहती हैं कि हे उद्धव, मन की मन ही मांझ रही, हमारे मन की बात हमारे मन में ही रह गई।
कहिए जाई कौन पे ऊधो नाही परत कही। अब हम अपने मन की व्यथा किससे जाकर कहें? ना ही परत कही, यानी अब हम कह, हमसे कहते भी नहीं बनता, हम जाकर अब किससे अपने मन की बात कहें? अवधि असार आस आवन की। अवधि यानी जो समय था, आधार, अवधि के आधार पर, असार यानी आधार पर कि अभी वो वापस आ जाएँगे। आस आवन की यानी आने की, आगमन की, तन मन विथा सही, यानी हम तो श्री कृष्ण की प्रतीक्षा इस आशा में कर रहे थे, अपना जीवन जी रहे थे और शारीरिक और मानसिक पीड़ा को सहन कर रहे थे कि कुछ समय बाद श्री कृष्ण वापस आ जाएँगे। लेकिन अब इन जोग संदेशन सुन सुनि विरहनि विरह दही, परंतु अब इन योग के संदेशों को सुन सुनकर विरहनी यानी वियोग में जीने वाली ये गोपिकाएँ, विरह दही यानी विरह की आग में, कष्ट की आग में चल रही हैं। चाहती हुती गुहार जितैते उरते धार वही। अब कहती हैं चाहती हुती, हम चाहती थी गुहारी लगाना यानी रक्षा के लिए पुकारना, जितही ते जहाँ से, जहाँ से हम गुहार रक्षा के लिए पुकारना चाहते थे, उड़ते उतते माने यो वहीं से धार बही यानी योग की धारा बह गई। तात्पर्य यह है बच्चों कि वो कहना चाहती है कि हम अपनी रक्षा के लिए श्री कृष्ण को पुकारना चाहते थे, पर श्री कृष्ण ने ही हमारे लिए योग का संदेश भेज दिया। सूरदास अब धीर धरही क्यों, मर ज़्यादा न लही। अब वो कहती हैं कि जब श्री कृष्ण ने अपनी लोक मर्यादा का पालन नहीं किया तो अब हम धैर्य क्यों धारण करें? अब धीर धरही क्यों? धीर यानी धैर्य। सूरदास जी कहते हैं कि अब हम धैर्य क्यों धारण करें जब श्री कृष्ण ने अपनी लोक मर्यादा का पालन नहीं किया, उन्होंने अपने वचन के अनुसार लौट कर आने के वचन का पालन नहीं किया, तो अब हम किस प्रकार धैर्य को धारण करें? यह गोपियों के अनन्य प्रेम की उत्कट प्राकट्य है जो उन्होंने उद्धव के सामने प्रकट की है। आशा करती हूँ बच्चों आपको ये दो पद समझ में आए होंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही बच्चों, फिर दो पदों के साथ हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।